हेलो दोस्तों, तो आपका एक बार फिर से स्वागत है Master-G प्रोग्रामिंग वीडियो ट्यूटोरियल्स में। इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा फाइल हैंडलिंग के बारे में। पिछले कुछ वीडियो से मैं थोड़ा बिजी था, इसलिए ये वीडियो थोड़ा लेट निकला है। मैं पिछले वीडियोस में सी प्रोग्रामिंग के ट्यूटोरियल्स बना रहा था, पर मैं वापस आया हूँ इस सीरीज़ को कंप्लीट करने के लिए। ये फाइल हैंडलिंग की जो कॉन्सेप्ट है ये उस चीज़ के लिए यूज़ होता है जब अपन को टेक्स्ट एडिटर पे कुछ टाइप लिखवाना हो प्रोग्राम के थ्रू, या फिर उसकी फाइल को रीड करना हो, तो ये fstream जो मैंने हेडर फाइल यहाँ पे इंक्लूड करी है उसका यूज़ आता है। मैं आपको कुछ बहुत बेसिक ऑपरेशंस बताऊंगा स्टार्टिंग में, और फिर आगे जाके अपन को अच्छे प्रोग्रामिंग करेंगे फाइल हैंडलिंग से रिलेटेड। सबसे पहले fstream के बारे में आप जान लीजिए। fstream जो है वो इनपुट और आउटपुट दोनों स्ट्रीम्स को संभालने के लिए यूज़ होती है। आउटपुट जैसे कि हमें राइट करवानी हो किसी फाइल के अंदर, और इनपुट जैसे कि हमें रीड करना हो किसी फाइल के कंटेंट को। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक ofstream पढ़ा रहा हूँ मैं इस ट्यूटोरियल में आपको। तो ofstream मेरी फर्स्ट फाइल है, तो यहाँ पे फर्स्ट क्रिएट कर रहा हूँ मैं, उसका नाम मैं रख देता हूँ my file, my file dot text. अब मैं आपको बता दूं मैंने क्या किया यहाँ पर। यहाँ पे मैंने ofstream एक कीवर्ड को यूज़ करके एक फर्स्ट नाम का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, जिसके अंदर मैंने एक फाइल को स्टोर करवा दिया है। यहाँ पे मैंने ओपन कर दिया है फाइल को। ओपन फाइल मतलब कि एक क्रिएट कर दिया फाइल। इस ओपन करने का एक और तरीका है, मैं आप ओपन करने का एक और तरीका आपको दिखा देता हूँ। जिस तरीके के मैंने फर्स्ट करा, फर्स्ट डॉट ओपन करके अपन उसका नाम दे सकते हैं, जैसे कि मैंने नाम दे दिया आपके सामने। ये तरीका भी अपन यूज़ कर सकते हैं किसी फाइल को ओपन कराने के लिए, पर पिछला तरीका मेरे को ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि उस तरीके से कोडिंग लाइंस बच जाती हैं। तो मैंने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, इसका माई फाइल नाम रख दिया है। अब उसके अंदर मैं कोई मैसेज प्रिंट करवाऊंगा, तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट के थ्रू हम मैसेज प्रिंट करवा सकते हैं। This is my first file. तो यहाँ पे मैंने ये मैसेज प्रिंट करवा दिया एक फाइल के अंदर, और इसके बाद मैं इस फाइल को क्लोज करना चाहता हूँ, तो फर्स्ट डॉट क्लोज से ये फाइल को क्लोज कर सकता हूँ, जिस तरीके से मैंने डॉट ओपन से ओपन किया था। अब मैं इस चीज़ को आपको रन करके दिखाता हूँ, ये देख लीजिए आप।
यहाँ पर देख लीजिए आप, यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट पे कुछ भी आउटपुट नहीं आएगा। आपको बता दूं मैं, ये आउटपुट आपको शो होगा जहाँ पे आपने प्रोजेक्ट क्रिएट किया होगा, उसके वहाँ पर आपकी एक माई फाइल नाम की एक फाइल क्रिएट हो गई होगी और इसके अंदर आपके स्टेटमेंट को लिख कर आएगा। इसको आप मैनिपुलेट कर सकते हैं कुछ भी टाइप करके, और इसको आप सेव भी कर सकते हैं जब कर डोंट सेव. अभी मेरे को सेव नहीं करना है तो मैंने सेव नहीं किया और एज इट इज़ वो वैसा का वैसा प्रिंट आपको दिखाएगा। उसके बाद मैं आपको एक और चीज़ ऐसी चीज़ में दिखाता हूँ। मान लीजिए आपने कुछ एरर जनरेट कर दिया प्रोग्राम के अंदर, तब वो क्या करेगा, तब उसको क्या मैसेज दे वो आपको आउटपुट पे कि आपने कुछ एरर करा है। जैसे कि मान लीजिए आप ओपन करना भूल गए फाइल को, ओपन करना भूल गए आप फाइल को, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया आपने, तो उसके बाद उसको बताना पड़ेगा कि इफ़ फाइल ओपन है, फाइल का नाम है आपका फर्स्ट ऑब्जेक्ट से इसको इंडिकेट करूँगा, file is open, underscore लेना पड़ेगा आपको। अगर फाइल ओपन है तो, तो ये स्टेटमेंट उसके अंदर आप डाल लीजिए, ये जो स्टेटमेंट्स हैं यहाँ पे डाल लीजिए। एल्स में एक स्टेटमेंट दे दीजिए, पे एंटर मार दीजिए, एल्स में एक स्टेटमेंट दे दीजिए समथिंग इज रॉन्ग, कुछ गड़बड़ है तभी ऐसा ये स्टेटमेंट होगा, एग्जीक्यूट होगा। अगर फाइल ओपन नहीं करी है आपने तो एल्स वाला स्टेटमेंट ले लेगा, और ओपन करी है तो ये स्टेटमेंट ले लेगा। तो ये सिंपल सा एक प्रोग्राम क्रिएट हो गया। अब अगर मैं मा-, अब मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा, मैंने ओपन नहीं करी थी फाइल, तो समथिंग रॉन्ग प्रिंट हो जाएगा। और वापस मैं ओपन कर दूंगा फाइल को, अ, जैसे कि माय फाइल उसको नाम दे दिया मैंने, तो उसके अंदर ये मैसेज चला जाएगा। बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं, यहाँ पे कुछ भी नहीं आया। और जहाँ पे आपका प्रोजेक्ट है वहाँ पर एक माई फाइल नाम क्रिएट हो गई, जिसमें this is my first file लिखा है। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि आप कर सकते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा था, नेक्स्ट TUTORIAL में आपको समझाऊंगा इनपुट fstream के बारे में, जिससे अपन क्या कर सकते हैं, फाइल जो मैंने यहाँ पे फाइल क्रिएट करी है उसको मैं रीड करवाऊंगा वहाँ पर, और वो रीड इस तरीके से करेगा जो this is my first file है उसको आपको आउटपुट में शो करेगा कमांड प्रॉम्प्ट में। तो ये होता है इनपुट स्ट्रीम फाइल। तो देखिए नेक्स्ट वीडियो और उसमें आप जानिए इनपुट स्ट्रीम के बारे में। Thank you.